सियाचीन में साथियों को बचाने में शहीद हुए कैप्टन अंशुमान सिंग के परिवार को उनके अधम में साहस और बहादूरी के लिए 5 चुलाई 2024 को राश्टपती ने कीर्थी चक्र से सम्भानित किया था लेकिन अब अंशुमान सिंग के माता पिता का एक और दर्द सामने आया है शहीद कैप्टन अंशुमान के माता पिता ने अपने बयान में कहा कि मेरा बेटा शहीद हो गया पर सब कुछ बहू लेकर चली गई आरोप है कि बहू स्मृति अपने पती की फोटो, एल्बम, कपड़े और अन्य यादों के साथ सरकार के द्वारा दिये गए कीर्थी चक्र को लेकर अपने घर गुर्दास पूर चली गई है और हमारे संवधाता राजीव हमारे साथ में जूड़ गए हैं जो कि इस वक्त शहीद अन्शुमान के माता पिता के साथ में मौजूद है राजीव बाचीत कीजिए उनसे अमदीप उन्नी सुलाई दोहजार तेईस को कैप्टन अन्सुमान सियाचिन में अपने साथियों को बचाने में सहीद हुए थे उसके बाद भीते पांच जुलाई एक को राष्टपती ने उन्हें कीर्थी चक्र दिया है लेकिन इस बाद इस वक्त हमारे साथ उनके पिता जी राम प्रताप सिंग जी जो खुद एक भूत पूर सनिक रहे हैं सुमेतार मेजर से रिटायर हुए हैं वो बहुजूद है उनसे हम बात करेंगे असर अनसुमान को कीर्थी चक्र मिला है दूसरा सर्वोच सम्मान है किस तरह देखते हैं और क्या कहेंगे देखिए मेरे बेटे ने जो शहादत दी और बिंग एड़क्टर उसने जिस जमबाजी के साथ अपने जीवन के अंतिम पड़ाओ पे लोगों की जिन्दगिया बचाते हुए शहादत को गले लगाया या पूरा देश उसके साथ खड़ा है खड़ा था क्योंकि अंतिम यात्रा में जो रोडों पे लोग उसके नाम को लिख करके और पुष्पपरशा कर रहे थे वो सरधांजली हमारे लिए आज भी दिलों में हमने सजो के रखा है और बारत सरकार ने और राज सरकार ने जो सायोग हमें दिया वो आधरणी और अनकरणी है मैं दो बार मानी मुक्रमंतरी जी से मिला और मुझे लगा नहीं कि मैं किसी परदेश के मुक्याश हमिलाए उनकी आखे मी नम हुई और केंदर सरकार में मेरी मुलाकात मानी रच्छामंदरी चीवा तो उन्होंने ऐसा डोमेन प्रोवाइड कि मैं किसी बड़े वाई से मिल लेकिन अ इस वक्ते आपने कहा कि कुछ दर्द आपको है क्योंकि जिस तरह से किर्ती चक्र मिलने के बाद घृत और मुक्या जोF नहीं मिला जो कीर्ती चक्र झाह तहाई या जो धन्राशी थी वह आपकी बहुभ लेकर चली गई इसको लेकर किस तरह की देखिए धन्रासी का अपना एक प्रक्रिया है जो मापधंड है उत्तर प्रदेश सरकार ने जो 50 लाग के धन्रासी दी थी उसमें 35 लाख रुपे मेरी बहू को और 15 लाख रुपे परिवार को उसे दिनियानी 21 जुलाई 2023 को ही मिल गए थे राजे सरकार ने एक सड़क के नामकरण का जो कहा था वो भी माननी या राजपाल महोदिया के सर्कुलर से अक्टूबर महीने में ही हो गया जो मेरे गाउं से होके गुजरता था और एक जो परिवार के सदेश को नोकरी की बाती वो भी माननी योगी जी ने उसको प्रक्रिया आगे बढ़ा दिया है और रही बात जो और एक्स ग्रेशिया कार या समान की रासी है तो मुझे जो आर्मे ग्रूप इंस्वरेंस का पैसा था वो 50-50 डिस्टिबूट हुआ और जो एक्स ग्रेशिया का पैसा था वो अभी अंडर प्रोसेस है तो जो भी उसके निर्धारी मा पर हमा दो पर फूर्वामाम में यह जा रही थी हलसल के लिए मरी वाइफ तो जो हां पर एक पेपर के तौर पर दीया गया तो उस समय मेरी पत्नी ने उसको हाथ से पकड़ा तो शियोशा आब आए और उन्होंने कहा कि आपकी उन्होंने कहा होगा मेरी बहुने कि नहीं जाने के लिए तैयार हम नहीं जाएंगी वो और यह मेरे बेटे का जो सम्मान है वो पूरी सम्मान के साथ ग्राण वो करें और हम इसके लिए यह भी शाहदत देने के लिए तैयार है को नहीं जाएंगे फिर मैंने पत्नी से कहा कि आप केवल सिंबोलिक रूप से उसको दोनों मता पिता से कहा था कि एक मूर्ती लग रही है हमारे बेटे की जो लखनौ में तो हम चाहेंगे कि यह जो चक्र है यह उस बहादूर के सीने पर सोभा दे और यह वहां लगाएं और फिर आपको हमसा सम्मान वापस कर देंगे तो उन्होंने कुछ भी जवाब नहीं दि आता नहीं और भारत मननपम में लगभग दस शाड़े दस वज तक हम लोग जब तक डिनर कर रहे थे वाडी और उनके पैरेंट्स उनके जो गेस थे तब तक वो चक्रा हमारी बहु के हाथ में था लेकिन हमारे बगल में इसोफे बैठी थी एक बार भी उन्होंने नहीं कह अगर हमारे हाथ में आता तो कम से कम हम देख करके एक छण की खातिर ही लेकिन भाव भी होर जरूर होते और जो खती मीठी यादें थी बेटी की याओ तो हमेशा रहेंगी उसके साथ कुस कम से कम पुरानी यादें जो अनता परदेश में उठती हैं और उदगार के साथ हम हम भी आलादीत हो लेते वो उस अउसर से हम बंचित हुए और जब यह हरदय की बेदना थी तब यह सर बजमाई जो कि समाज में नहीं आनी चाहिए जो कि चल लाए कि पैसे को लेदे करके ऐसा कुछ भी नहीं है बिलकुल मैंने न चाहा है और मैं चाहता आपकी आखों में मैं आसु देख रहा हूँ एक सपना होता हारेक फोजी का की कीरती चक्र दूसरा बड़ा सम्वान है और वो मौके पर आपके बेटे को मिला यह गोरों की बात है और वो आप नहीं टच कर पाए निश्यत रूप से टच नहीं कर पाए तो आप कह सकते हैं कि जो उमीद की कलि पुस्पित पल्लेवित होने से पहले उन पर तूसारपात हो गया मैं कदाचित ऐसा आभागा पिता हूं जो यही महसूस कर रहा हूं और ऐसा हो जाता तो शायद बहता होता है आप इसको लेकर क्या मांग करना चाहेंगे कि इस तरह की जो रिपेलिका होती है वो दूबारा दी जायता कि दुबारा किसी एक अगर पत्नी को मिले तो एक उसके परिवार को भी मिले हां मैं ये जरूर मेरी इक्षा है मैं लिमान तो आप नहीं कह सकते इक्षा जरूर है क्योंकि अंतरपरदेश में उठे वे उदगार हैं जो कि अभी सब्दों का रूप ले रहे हैं अगर रेप्लिका दो मिले और पत्नी अलग जाती हैं अलग रहती हैं तो उस केस में अगर दो मिले तो कम से कम माता पिता भी शामो शहर अपने उस एवार को देख करके कम से कम सम्मान के साथ जी सकते हैं और पत्नी तो हैं ही जो ये दुख जेल नहीं है क्योंकि देखिए म मेरा बेटा जब सहीद हुआ था तो 19 जुलाई को यह बड़ा एक हरदय विदारक मंजर होता है कि किसी पिता को यह हो कि आपका जवान बेटा अब इस दुनिया में नहीं रहा तो शहसा यह विश्वास कर पाना और जहेल पाना यह बहुत छोटी सीज नहीं है मेरे साथ भी ऐसा हुआ मैं भी इसी बहुत एक जगत का प्राणी हूँ लेकिन चुकि मैं एक्स फोर्म फोजी रहा और कुछ शिकलाई रही और कुछ मेरे आप कह सकते हैं कि मेरे पुरवजों की जो डियन ने था या जो भी रहा हो तो मैंने अपने आपको सोज़ोया और यह आंदर रिकार्ड कहा कि आप यह बताएं कि मेरा बेटा बीरों की तरह से सहीद हुआ या कायरों की तरह से तो यह बताया गया कि नहीं आपका बेटा बहुत बीर था और बीरों की तरह से सहीद हुआ तो मैंने कहा जो मैं खोच चुका वो तो वापस नहीं आ सकता लिए मु मुझे नहीं मिला। जरूरी है और कुछ नहीं। होने मला है। नहीं तो मैं अब भी भी उन्निस जुलाई दो हजार तेईस उसी दिन बैठी हूं वही दर्द लेके रात और दिन। मेरे लिए एक साल नहीं हुआ है। जब दो आनमी पकड़ते हैं तो कन्फ्यूज होता है कि कौन छोड़ रहा है। तो सायद वह पहले छोड़ दी तो मेरे हाथ में आया। इतना है कि कौन बच्चा कितना लगा अपने मा से रखता है। मैं अखेली मा नहीं। हर मा चार दस बच्चे पैदा करें वह बराबर एक्वल होता है प्यार। पर वह बच्चे में होता है कि कौन बच्चा अपने मा का वह दिल जीतता है और इतना करीब होता है। वो मेरा बेटा था वो अलग ही था मैं नहीं out थी यह अपने आपको नहीं बैठा सकती लिए बहुत अच्छी मा मा अच्छी होती है दैसके पर वो बेटा वो ऐसा था उसका सम्मान मिला है माअबाब तो हर माअबाप एक ही जैसे रहे हैं अपने अउलाद के लिए कोई बड़ी बात नहीं है पर बड़ी बात है उस आउलाद पे कि वो कौन आउलाद है जो अपने माँ बाप के लिए राजेव एक सवाल ये भी कीजेगा कि अंशुमान की वो कौन कौन सी यादे हैं जो इसमरती अपने साथ में ले गई हैं जिने माता पीता चाहते थे वो रखना इसके अलावा जो सरकार की तरफ से आर्थिक मदद दी गई थी बेहत कम समय में अंशुमान ने अदम में शाहस का परिचे दिया और सरवोच बलिदान दिया सहीद हुए ऐसे में वो कौन कौन सी यादे हैं जो आज भी आपको यादा थे तो डरते नहीं थे वो पहले भी 2013 में सिया चीन टॉपर थे पांचों लेट्री स्कूल से हर इस स्क प्रिंस्पल जो वहां जो भी कर्नल जो भी थे तो हमें बताया नहीं गया कि अंसुमान गये हैं जब वहां टॉप करके आये थे महां जंडा गार कहे थे वहीं सिया चीन में तो जब हम बाद में गये तो हमें पता चला कि मेरा बेटा ही उसमें गया था टॉप करके आया था जो चारो स्कूल के बच्चे वो नहीं महा पहुंच पाए तो थोड़ा दुख हुआ कि पूछना चाहिए प्रिंसिपल को पर उन्होंने ये बताया कि इसलिए अंसुमान को चुना गया कि वो फाइनल भी टॉप करेंगे और जहां जा रहे हैं वो भी टॉप करेंगे तो खु अहीं भी जाते थे वो टॉपर ही थे और कभी ऐसे नहीं हुआ कि उनका बोर्ड पर नाम नहीं स्कूल से लेके और पूरी जगनी ऐसे फेमिलिया बोलती थी कि देखना ही क्या है अंसुमान का ही नाम होगा जी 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 वो दो साल इंटरनेशनल मैत होलंपियाड में हिमाचल परदेश के फस्ट रहंगे उनके थी और वो मैत और बायो दोनों कोर उनका सब्जेक्ट था और वो उनकी जो आई-ई-टी के रहंग नहीं जेई एडवांस के 2015 में वो 18,735 थी और जेई मेन के तोर पे उन लटाया था तो ये चैनित हुए पहले 15% कोटे के इंदर राजेंद्र राजेंद्र और विग्यान संसान रांची के लिए वहां भी मैंने एडमिशन करा उसके बाद ये एफमसी में गए डाक्टर बनने के लिए और इनकी एफमसी में रेंगिंग तीस थी तो ये परिवार और इसमृतिक कब संपर्क में आए कैसे कोल्टिक बता रहे हैं तो मैंने कहा कि बेटा आप ये करें तो जब मैंने चुकि जिस दिन AI PMT का एक्जाम हुआ था उसी दिन नेशनल सीट एलोकेटिंग अथार्टीस जो होती है जो AI जेई मेन के तोर पे उसके सीट एक्सेप्ट करने का डेट आखरी डेट था तो हम कपूर्थला घर नहीं गए सबसे पहले जलंधर NIT के और सीट को एक्सेप्ट किये तो उनका एडमीशन हुआ एडमीशन में वह एक महीना वहां पड़ है और उसी बीच में हमारी बहु आई थी शिविल इंजिनियर करने के लिए तो इ इसा उन्होंने शादी के लिए का डेट है और हमने शादी कर लेते हैं तो बड़ी उमीदों के साथ खुशी के साथ आपने साधी की थी उसके बात क्या सोचा था कभी ये दिन देखने को मिलें नहीं इसे लगा नहीं था और कोई ऐसा सोच नहीं सकता है कि मेरा बेटा इतन में ही नहीं आएगा और फौज तो ऐसे ही है फौजी जो होते हैं उनको डर नहीं होता है और मैं एक फौजी की बीबी मुझे डर नहीं लगता था कि मेरा बेटा फौज में है मुझे अभी भी दो बच्ची है घर मैं मैं चाहूंगी कि जाएं पर वो क्या है कि जो करता है वो यूनिक होता है वो अलगी पैसन होता है वह ही कर सकता है जो एसे जजबा रखता है और मेरे बेटा में बहता है कोई ऐसा चीज नहीं जो आगे बढ़के नहीं किया को बच्चा था तब भी बड़ा हुआ तब भी और जो मुझे खूसी थी कि मैं ऐसे साधी करूंगी ऐसे साधी करूँगी कि देखेगा लोग चाहे फेमली चाहे और मैं वैसे ही कि मैं उसको बेटी तो बार में बोलूगी मैं उसको अंसुमान बोलती थी अभी भी मेरे लिए वो बेटी ही है कहीं भी रहे वो बेटी ही है बहुतो जो समाज में बोला जाता है तो बहु मैं समझती हूँ बहु बोल देती हूँ पर मेरे लिए वो अनसुमांधी और मैं बोलती थी तुमेरा